जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का GURUJI WORLD EXAM STUDY platform में। उम्मीद है आप और आपका परिवार बेहतरीन और उम्दा होगा। दोस्तों, आज की यह वीडियो ctet exam पर पड़ेगी भारी, क्योंकि आज ऐसे चैप्टर को हम खत्म करेंगे 25 क्वेश्चंस में, दोनों भाषाओं में, हिंदी और इंग्लिश में। याद ये रखना है कि ये क्वेश्चन इतने ज्यादा ट्रेंड करते हैं एग्जाम में, यानी लिंग पूर्वाग्रह, लिंग पक्षपात और gender रूढ़िबद्धता। दिमाग का सारा तनाव आपका खत्म कर देंगे आने वाले 10 मिनट में। तो चलिए हम क्वेश्चंस का सिलसिला स्टार्ट करते हैं और उसके पहले हम जानेंगे ये लिंग पूर्वाग्रह होता क्या है। तो आपके सामने क्वेश्चंस गुजरेंगे बहुत तेजी से, एक एक क्वेश्चंस को हम खत्म करेंगे। तो चलिए पहले एक स्लाइड में जान लेते हैं 10 सेकंड में कि लिंग पूर्वाग्रह है क्या, फिर 25 प्रश्न करते हैं। लिंग पूर्वाग्रह, लिंग पक्षपात और gender रूढ़िबद्धता, इसको दिमाग में एक ही मान लीजिएगा। अब मैं आपको बताता हूं कि पूर्वाग्रह क्या है। कि पूर्वाग्रह जो है एक ऐसी अंधविश्वासी या मनगढ़ंत बात कहना जिसको सिद्ध करने के लिए कोई प्रमाण ना हो, मतलब बेहुदा बात आप कह सकते हो। क्लियर है? बहुत देसी भाषा में अगर मैं बोलूं कि एक अंधविश्वासी है, एक अंधविश्वास है, एक मनगढ़ंत बात कह दी समाज में जो प्रचलन में आ गई है, तो जो सिद्ध करने के लिए उसका कोई प्रमाण नहीं है कि नहीं लड़के जो है क्या करेंगे, ऑफिस का काम करेंगे और लड़कियां घर का काम करेंगी। ऐसी मानसिक धारणा बन जाना, बन जाना जिसका कोई प्रमाण ना हो, तो वही कहलाता है लिंग पूर्वा, पूर्वाग्रह, लिंग पक्षपात, जैसे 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 डॉट डॉट डॉट, ठीक है ना, या रूढ़बद्धता। तो ये चीजें दोस्तों आपको समझ में आ गई होंगी। जैसे 4 पॉइंट और समझते हैं, उसके बाद हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 1 पर। जैसे पुरुष स्त्री से, से अधिक बुद्धिमान होते हैं, अगर ये आ जाए तो इसका मतलब है कि इसका कोई प्रमाण नहीं है, ये लिंग पूर्वाग्रह, लिंग पक्षपात या gender रूढ़बद्धता के डॉट डॉट श्रेणी में आ जाएगी। लड़कों को विज्ञान पढ़ना चाहिए और लड़कियों को गृह विज्ञान, तो ये भी एक त-, तरीके का ऐसा पॉइंट है, ऐसा स्टेटमेंट है जिसका कोई भी क्या है, प्रमाण नहीं है, न सिद्ध आप कर सकते हो। लड़कों को बाहर का कार्य करना चाहिए और लड़कियों को घर का कार्य करना चाहिए, ये भी कोई सिद्ध नहीं कर सकता है, कोई प्रमाण नहीं है, मनगढ़ंत बातें हैं, अंधविश्वासी बातें हैं। संगीत, गाना बजाना लड़कियों को सीखना चाहिए या लड़कों को ऑफिस का काम सीखना चाहिए, तो ऐसी चीजें जो है, या लड़के गणित में मजबूत होते हैं, लड़कियां अक्सर ग-, गणित में कमजोर होती हैं, अगर ऐसे स्टेटमेंट आते हैं तो ये सभी जो है अंधविश्वासी और मनगढ़ंत बातें होती हैं, जिसको लिंग पूर्वाग्रह, लिंग पक्षपात या रूढ़बद्धता कहा जाता है। चलिए अब हम क्वेश्चंस के इस, अ, वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है कि एक अच्छी पाठ्य पुस्तक डॉट डॉट से बचती है या बचाती है। दोस्तों यदि आप वाकई में शिक्षक और शिक्षिका बनना चाहते हैं तो हम एक ही में पूरा थ्योरी कर देते हैं और उसी वीडियो में हम क्वेश्चंस एमसीक्यू करा देते हैं, कोई दूसरा पार्ट कभी हम नहीं लाए हैं, इसलिए सब्सक्राइब करें ईमानदारी से। एक ही जगह सारा मैटर प्राप्त करने के लिए बिल्कुल फ्री में। कोई पेड कोर्स हमने ना आज तक जीवन में चलाया है ना चलाऊंगा। आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, gender बायस्ड हो जाएगा, ऑप्शन जाएगा ए के साथ, क्योंकि लैंगिक पूर्वाग्रह है। ये लैंगिक पूर्वाग्रह की बात करेंगे तो वो बचाती है। समझ समझ गए? एक अच्छी पाठ्य पुस्तक जो है क्या करेगी, दोनों में मतभेद नहीं होने देगी। कौन दोनों में? लड़के और लड़कियों में मतभेद कतई नहीं होने देगी। ये बात दिमाग में आपको बैठा लेनी है। क्वेश्चन नंबर दूसरा आपके स्क्रीन पर है, आपको जवाब देना है, लॉक करना है, क्या आंसर होगा बताइए। राज्य स्तर की एकल गायन प्रतियोगिता के लिए विद्यार्थियों को तैयार करते समय विद्यालय लड़कियों को वरीयता देता है। कितनी गलत बात है, यानी लड़कियों को वरीयता देता है। गायन प्रतियोगिता मतलब जो गाना है, नाचना है, वो लड़कियां ही करेंगी, ऐसा विद्यालय कर रहा है। क्या लड़के नहीं कर सकते हैं बताइए? तो मैं ये कह सकता हूं कि कहीं ना कहीं इसमें भी पक्षपात हो रहा है। तो ये भी क्या है, gender बायस्ड का उदाहरण है, लैंगिक पूर्वाग्रह का उदाहरण है। तो ऑप्शन जाएगा सी के साथ। दोस्तों पांच से छह क्वेश्चन मिल सकते हैं एग्जाम में लैंगिक पूर्वाग्रह से, ध्यान देना। लैंगिक संवेदनशीलता का विपरीत क्या होगा? Gender is the opposite of sensitivity की बात करें तो मैं ये कह सकता हूं दोस्तों कि लैंगिक संवेदनशीलता, जो gender है ना दोस्तों, gender की बात हम कर रहे हैं, संवेदनशीलता की बात कर रहे हैं, इसका विपरीत क्या होगा? तो ये दोस्तों विपरीत में अगर पूछा जाए तो वहां पर ध्यान देना है कि यहां पर क्या हो जाएगा, अंधता हो जाएगा। इसका विपरीत जो है gender ब्लाइंडनेस हो जाता है। चलिए, gender बेस्ड क्वेश्चंस, पुरुष और महिलाओं की भूमिका का निर्धारण समाज करता है। यह कथन बताता है कि क्या बताता है? लैंगिकता एक अंतर्निहित अवतरण है, लैंगिकता एक अंतर्ज्ञानी अवतरण है, यानी sexuality is an intuitive expression. लैंगिकता एक अनुवांशिक प्रतिभा है, sexuality is a genetic talent. क्या जेनेटिक होता है क्या? क्या आपके बाबा जैसे थे वैसे आपके शरीर में गुण आ जाएंगे तो आप लड़के और लड़कियों में मतभेद करेंगे, अंधविश्वास आ जाएगा? ऐसा तो होता नहीं है। हाँ, लैंगिक जो है ना, एक ये क्या है, एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट है दोस्तों, इसलिए इस क्वेश्चन की बात हम करेंगे, यानी ऑप्शन जाएगा डी के साथ। ये समाज में एक प्रचलित क्या है, रूढ़िबद्धता है, रूढ़िवादी परंपरा है, लैंगिक पूर्वाग्रह है। चलेंगे फाइव नंबर पर। प्रायः यह माना जाता है कि आरती शारीरिक क्षमता में कमजोर होती है, शारीरिक क्षमता में कमजोर होती है, लड़की की बात करी जा रही है। प्रायः यह माना जाता है कि आरती शारीरिक क्षमता में कमजोर होती है, मतलब ये कहा जाता है, लोग कहते हैं, गांव के लोग, कस्बे के लोग, जहां रहती है ये आरती जो है लड़की है, ये रहती है कि B Aarti is weak in physical ability. तो ये क्या है, ये दोस्तों क्या है, लैंगिक एक सामाजिक अवतरण है, वो तो ठीक है, आंसर हो गया चौथे का। पांचवें का बताइएगा, लैंगिक रूढ़िबद्धता की बात हो रही है दोस्तों, यहां पर ऑप्शन ए हो जाएगा। भेदभाव क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि भेदभाव यहां पर किया नहीं गया है, कोई लड़के की बात नहीं कही गई है। कह रहा कि प्रायः, अच्छा मैं एक चीज और यहां पर कंफ्यूजन आपका खत्म करना चाहता हूं, रूढ़िबद्धता कैसे जो है पूर्वाग्रह से अलग है या भेदभाव से अलग है। भेदभाव वहाँ पर आता है जहाँ पर बॉय और गर्ल में आप तुरंत यहाँ पर अंतर कर रहे हो। और रूढ़िबद्धता का मतलब होता है जो आपके दादा परदादा के जमाने से चलता आ रहा है। तो यही कहा गया कि भैया प्राय यह माना जाता है, मतलब पहले से ही यह माना जाता है, जो पहले से चला आ रहा है, पहले से जो रूढ़ी, रूढ़िवादी क्या होती है, रूढ़िवादी सोच, जो पहले की सोच है उसी को कहा जाता है रूढ़िबद्धता, जो अंधविश्वासी प्रकृति की है। सिक्स नंबर देखिएगा, शिक्षक और विद्यार्थी किस प्रकार डॉट डॉट gender को करते हैं, यह सीखने के वातावरण डॉट डॉट क्या होगा बताइएगा दोस्तों। यहां पर आंसर क्या हो जाएगा, तो छठे नंबर का जो आंसर होगा बताइए क्या आंसर हो सकता है। देखिए शिक्षक और विद्यार्थी किस प्रकार निर्मित, क्या होगा, क्या निर्मित होगा बताएंगे, कमेंट कीजिएगा। ठीक है, निर्मित gender को करते हैं या सीखने के वातावरण में, ये सीखने के वातावरण पर प्रभाव डालता है। अब ये क्वेश्चन एग्जाम पर आया था, देखिएगा कौन सा चन नहीं हो सकता है, कौन सा नहीं हो सकता है, परिभाषित हो सकता है क्या, नहीं हो सकता है, क्योंकि वातावरण को वेल मेंटेन किया जा सकता है, क्रिएट किया जा सकता है, इसलिए क्रिएट अगर करोगे तो ही उसका जो इफेक्ट है वो आपका सकारात्मक पड़ेगा, नकारात्मक पड़ेगा, इस एनवायरनमेंट पर इफेक्ट कैसा पड़ेगा, यही क्वेश्चंस की बात हो रही है। सेवन नंबर बहुत बार एग्जाम में पूछा है कि डॉट डॉट के अलावा निम्नलिखित श्रेणियों में gender को प्रभावित करती है, बताइए कौन सा ऐसा है वो जो नहीं करता है। एक आपको बताना है कि के अलावा, यानी के अलावा, apart from dot dot the following categories affect gender, एक ऐसा नहीं करता है, बाद बाकी सब करते हैं जो gender को प्रभावित करते हैं। बताइए सेवन नंबर का आंसर क्या होगा, लॉक किया जाए, बहुत बढ़िया। तो यहां पर जातीयता हो जाएगा, यहां पर ऑप्शन नंबर ए लॉक हो जाएगा। बिल्कुल सही बात है कि धर्म हो सकता है, अभिक्षमता एप्टीट्यूड हो सकता है, लड़के और लड़कियों में अंतर, भाषा भी हो सकती है ना कि तुम कैसे बोलती हो, तुम कैसे बोलते हो, तो ये सब है। जातीयता में थोड़ा सा क्या है ये आपको नहीं करेगा, क्योंकि जाति और, उसके आधार पर तो पहले बढ़ चुके हैं। फिलहाल एट नंबर देखिएगा, एट नंबर क्या है, एट नंबर आपको बताना है कि बच्चे डॉट डॉट को छोड़कर अन्य सभी के द्वारा लिंग भूमिकाएं ग्रहण करते हैं। बड़ा अच्छा प्रश्न है, ये क्वेश्चन एग्जाम में आता है, हर बार क्वेश्चन पूछा जाता है। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों। आंसर डी हो जाएगा, ट्यूशन हो जाएगा। मीडिया बिल्कुल करेगा, संस्कृति आपकी कल्चर कैसे आ रही है, पहले क्या था, आपके पुराने लोग कैसे अपनी भूमिकाओं को निभाते थे, कल्चर कैसे थे, परंपराएं क्या थी, त्यौहार कौन से मनाते थे। सामाजिकरण सबसे बड़ा एक उदाहरण हो सकता है, लेकिन ट्यूशन में ऐसा कुछ नहीं होता है कि मेल और फीमेल में आप अंतर करें। नाइन नंबर देखिएगा, सामाजिक भूमिकाओं के कारण न कि जीव वैज्ञानिक संपत्ति के कारण सौंपी गई विशेषता क्या कहलाती है। What is the attribute assigned because of social roles and not because of biological property card. Nine number का आंसर क्या होगा दोस्तों, तो नाइन नंबर का आंसर हो जाएगा gender भूमिका रूढ़िबद्धता। क्यों हो जाएगा, क्योंकि आप जानते हो कि समाज में रह रहे हो तो समाज में ये क्या होगा, स्टेरियोटाइप्स समस्याएं आएंगी ही आएंगी। कह रहा है सामाजिक भूमिकाओं के कारण ना कि जीव वैज्ञानिक संपत्ति के कारण सौंपी गई विशेषता क्या कहलाती है। मैं कहता हूं कि दोस्तों बिल्कुल रूढ़िबद्धता का मतलब होता है स्टेरियोटाइप्स, और स्टेरोटाइप कहता है कि जो पुराने परंपराओं से चली आ रही एक ऐसी अंधविश्वास मनगढ़ंत कहानी है जिसको सिद्ध नहीं किया जा सकता। टेन नंबर क्या है? कक्षा में परिचर्चा के दौरान एक शिक्षक प्रायः लड़कियों की तुलना में लड़कों पर अधिक ध्यान देता है। कितना गलत टीचर है है ना? ऐसा होता रहा है, हम लोगों के जमाने में भी होता था। लेकिन क्या है दोस्तों कि यानी क्वेश्चन पर आप क्वेश्चन पर आइए, क्वेश्चन तो भाई करना ही पड़ेगा। During the discussion in class, a teacher usually pays more attention to boys than to girl, which is an example of this. तो हम कह सकते हैं दोस्तों यहाँ पर अगर लड़कियों की अपेक्षा लड़कों पर ज़्यादा ध्यान देता है तो इसका मतलब है क्या हो जाएगा, वो पक्षपात कर रहा है। बिल्कुल सही, सही बात। अब देखिएगा यहाँ पर क्या है दोस्तों, अगर रूढ़िबद्धता होता तब भी हम नहीं लगाते, अगर ये वाला ऑप्शन पक्षपात के साथ ये भी दिया जाता तो भी नहीं लगाते। क्यों नहीं लगाते? क्योंकि लड़के और लड़कियों में अगर अंतर किया जाएगा बॉयज एंड गर्ल में तो तुरंत आप पक्षपात लगाएँगे। लेकिन अगर पुरानी परंपराओं से जो चला आ रहा अंधविश्वास है, दोनों अंधविश्वास, तो वहाँ पर आप रूढ़बद्धता लगाएँगे। लड़कों को बाहर का कार्य करना चाहिए और लड़कियों को घर का कार्य करना चाहिए। ये दोस्तों क्या होगा, अनुसंधान आधारित धारणा है, लैंगिक पूर्वाग्रह पर आधारित धारणा है, सत्य धारणा है या फिर उपरोक्त सभी, तो आंसर बी हो जाएगा, क्योंकि भैया इसमें अंतर किया जा रहा है, लैंगिक पूर्वाग्रह है, जेंडर बायस्ड की बात करी जा रही है। बारह नंबर देखिएगा, निम्नलिखित में कौन सा समाज में निम्न जो है समानता का मानदंड हो सकता है? बड़ा अच्छा प्रश्न है। अब आपको बताना है कि आंसर क्या होगा। ठीक है, देखिए यहाँ पर समाज में लिंग समानता का मानदंड हो सकता है या मापदंड हो सकता है। विद्यालय में पुरुष और महिला शिक्षकों की संख्या में तुलना, कक्षा बारह में लड़के और लड़कियों द्वारा समान संख्या में प्राप्त विशिष्ट योग्यता, कक्षा बारह तक पहुँचने वाले लड़कों और लड़कियों की संख्या की तुलना करना, या कक्षा, कक्षा छात्राओं को विद्यालय से बाहर आयोजित प्रतियोगिताओं में भाग लेने की अनुमति दी जाती है। गलत है। यहाँ तो भैया पूरा डी ऑप्शन में क्या हो जाएगा, आ, अंतर हो जाएगा लड़के और लड़कियों में। विद्यालय में पुरुष और महिला शिक्षकों की संख्या में तुलना की जाए, एक ये हो जाएगा। तो विद्यालय में पुरुष और महिला शिक्षकों की बात थोड़ी ना हो सकती है, हमें बच्चों को भी तो देखना है। अग-, अगर इस ऑप्शन नंबर ए में सभी की तुलना की जाती लड़के और लड़कियों की, यहाँ पर आंसर सी सबसे बेस्ट आंसर होगा, क्योंकि समाज में अगर लिंग समानता की अगर बात की जाए तो कक्षा बारह तक पहुँचने वाले, क्योंकि बच्चा बड़ा होता है, छोटा बच्चा तो कोरी स्लेट होता है, लेकिन बारह तक अगर पहुंचेगा उस समय अगर आपने इस चीज का ध्यान रखा कि हाँ हमें पलड़ा जो है बराबर रखना है, समझ में आया, याद रखिएगा। समाज में विभिन्न लिंगों के लिए उपयुक्त मानी जाने वाली प्रारूप, प्रारूपिक विशेषताओं के बारे में जन सामान्य की अवधारणाओं को क्या कहा जाता है? What are the general concept about the typical character, character की अगर हम बात करें तो यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। जब करेक्टर की बात आ जाए, ध्यान दीजिएगा, हाँ बिल्कुल बात कंसीडर करने की बात आ जाए, appropriate for different sexes in society, तो हमसे ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि समाज में विभिन्न लिंगों के लिए उपयुक्त माने जाने वाली प्रारूपिक विशेषता। तो अगर तेरह नंबर का आंसर आपके दिमाग में है तो वो हम कहेंगे रूढ़िबद्धता। बिल्कुल सही बात है। उपयुक्त माने जाने वाली मतलब पहले से आ रही है, अवधारणाएँ बनी हुई। अवधारणाएँ का मतलब वो मेरे बाबा के, नाना के, दादी के, पहले दिमाग में था कि नहीं तुम नहीं काम कर सकती हो, ऐसा ऐसा हो सकता है, ऐसा ऐसा हो सकता है, ये वही काम करेगा, ये सुरेश ही काम करेगा। समझ में आया? चलिए, खिलौने, पहनावे की वस्तुएँ, घरेलू सामग्री या व्यवसाय एवं रंगों को विशिष्ट लिंग के साथ संबंधित करना क्या प्रदर्शित करता है? बताइए दोस्तों। gender प्रासंगिकता, gender रूढ़बद्धता यानी स्टेरियोटाइप्स, विकसित gender पहचान या gender सिद्धांत या gender थ्योरी, बताइए। तो मैं दोस्तों कह सकता हूँ दोस्तों कि भैया खिलौने, पहनावे की वस्तुएँ, घरेलू सामग्री या व्यवसाय एवं रंगों की विशिष्ट लिंग के साथ। अब देखिए बिल्कुल सही बात है। अच्छा, जो व्यवसाय आपका चला आ रहा वो एक दिन में नहीं तय होता है। जो आप यहाँ पर बात कर रहे हो घरेलू यानी पहनावे की बात कर रहे हो जो एक दिन में नहीं चला आ रहा, जो पहले से चला आ रहा है, house hold, clothing items house hold, ये पहले से चला आ रहा। दिमाग में क्या होगा आंसर दोस्तों? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, रूढ़बद्धता है स्टेरियोटाइप्स के अंतर्गत। पुरानी चीजों को हम अगर आगे भी अंधविश्वास के अंतर्गत रखते हैं तो वो gender रूढ़बद्धता हो जाएगा। पुरुष स्त्रियों की अपेक्षा ज्यादा बुद्धिमान होते हैं, क्या ऐसा होता है? क्या सही है? बताइए। सही हो सकता है, बुद्धि के भिन्न पक्षों के लिए सही है, लैंगिक पूर्वाग्रह को प्रदर्शित करता है, बिल्कुल सही बात है। अगला क्वेश्चन, कक्षा में gender रूढ़बद्धता से बचने के लिए एक शिक्षक को क्या करना चाहिए? लड़कों को जोखिम उठाने और निर्भीक बनाने के लिए प्रोत्साहन करना, लड़के लड़कियों को एक साथ अपारंपरिक भूमिकाओं में रखना चाहिए, अच्छी लड़की अच्छा लड़का कहकर शिक्षार्थियों के अच्छे कार्य की सराहना करनी चाहिए, कुश्ती में भाग लेने के लिए लड़कियों को निरुत्साहित करना चाहिए। सोलह नंबर का जो आंसर हो जाएगा दोस्तों वो किसके साथ चला जाएगा बताइएगा। तो सोलह नंबर का जो आंसर हो जाएगा वो दोस्तों क्या हो जाएगा बताइए। बहुत बढ़िया, हाँ, बचने के लिए अब देखिए निरुत्साहित करने की बात, उत्साहित कर दो तो ठीक है, कुश्ती में भाग लेने के लिए निरुत्साहित एक निगेटिव हो गया। अच्छी लड़की अच्छा लड़का कहकर शिक्षार्थियों के अच्छे कार्य की सराहना करनी चाहिए, एक तो ये हो सकता है। यहाँ पर क्या है, लड़के को जोखिम उठाने के, लड़कों को जोखिम उठाने के लिए, अब लड़कों की बात कर दी है तो भैया गलत हो जाएगा। अब बी और सी में लड़ाई है, लड़के लड़कियों को एक साथ, ये सही है, अपारंपरिक भूमिकाओं में रखना चाहिए, यानी हर तरीके का बराबर जो है दर्जा मिलना चाहिए, तभी आप रूढ़बद्धता से बच सकते हो। निम्नलिखित में कौन सा समाज में लिंग समानता का मान, मा, मापदंड या मानदंड हो सकता है? जवाब दीजिएगा। शायद ये मैंने क्वेश्चन कराया है, कोई बात नहीं है, आपको याद रखना है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। कक्षा बारह तक पहुँचने वाले लड़कों को और लड़कियों की संख्या की तुलना अभी हमने कराई, ये क्वेश्चन रिपीट हो गया, कोई बात नहीं, रिपीट हो गया। अठारह नंबर देखिए, अध्यापिका ने एक कमेटी के प्रधान को सभापति के स्थान पर सभा अध्यक्ष लिखा। बड़ा प्रश्न, बहुत अच्छा प्रश्न है ये। ए क्यों लिखा है, रीजन क्या है, क्या संकेत करना चाहती है अध्यापिका? एक अधिक उपयुक्त परिभाषिक शब्द का पालन करती है, भाषा पर अच्छा अधिकार रखती है, एक लिंग मुक्त भाषा का प्रयोग कर रही है या लिंग पूर्वाग्रह से ग्रसित है। अठारह नंबर का जो आंसर है दोस्तों वो किसके साथ चला जाएगा बताएँगे। तो मैं ये कह सकता हूँ दोस्तों कि एक लिंग मुक्त भाषा का प्रयोग कर रही है, क्यों कर रही है? क्योंकि अध्यापिका ने कमेटी के प्रधान को सभापति के स्थान पर क्या लिखा है, सभा अध्यक्ष। अच्छा, सभा अध्यक्ष दोस्तों, अब ये नहीं क्लियर है कि मेल हो सकता है या फीमेल हो सकता है, बिल्कुल सही बात है। सभापति यानी ये, ये बात क्लियर है कि कमेटी का जो प्रधान है वो है कोई लड़का ही है, बॉय है।
या कोई व्यक्ति है, आदमी मैन है। अब दिमाग अध्यापिका ने यह लगाया कि इस मैन को कैसे छुपाया जा सकता है, इस लड़की को या लड़के को ऐसे शब्द में छुपा दें जो ये पता ही ना चले कि हाँ वाकई में जो है प्रधान जो है वो gender की बात कर रहा है। सभा अध्यक्ष, अच्छा अध्यक्ष, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, उपराष्ट्रपति, मेल फीमेल दोनों हो सकता है, तो इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। 19 नंबर, लिंग gender पक्षपात डॉट डॉट की ओर संकेत करता है, अनुवांशिक विभिन्नताओं जो लड़कों और लड़कियों में मौजूद है, स्त्रियोचित और पुरुषोचित विशेषताओं में सापेक्षिक रूप से स्वयं का बोध करना, अपने शरीर विज्ञान के कारण लड़कों और लड़कियों के बीच विभिन्नताओं की स्वीकृत और सांस्कृतिक अभिवृत्तियों के कारण अपेक्षाओं पर लड़कों और लड़कियों में विभिन्न व्यवहार। दोस्तों मैं आपको बता दूँ, हमने इस वीडियो में 25 प्रश्न कराए हैं और हमने आपको बताया कि स्टार्टिंग में हमने आपको बताया कि रूढ़िबद्धता, पक्षपात, ये सब क्या है वो तुरंत देखिए, ठीक है ना। नीचे मैंने सारी वीडियो के लिंक दिए हैं, चाहोगे तो दो घंटे में सारे वीडियो खत्म कर दोगे अगर अपने पर आ जाओ, ठीक है ना। एग्जाम को क्रैक करने के लिए नीचे सारी वीडियो दी हुई है। चलो 19 नंबर का जो आंसर हो जाएगा, यहां पर सांस्कृतिक वाला ऑप्शन होगा। सांस्कृतिक अभिवृत्तियों के कारण अपेक्षाओं पर आधारित लड़कों और लड़कियों में भिन्न भिन्न व्यवहार की बात करें तो ये दोस्तों क्या है, ये साफ साफ gender पक्षपात की बात कर रहा है कि भाई लड़कों का अलग व्यवहार, लड़कियों का अलग व्यवहार, गलत है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। लड़कों एवं लड़कियों के विषय में कुछ कथन नीचे दिए गए हैं, आपके अनुसार इनमें से कौन सा सही है? लड़कों को घर के बाहर का कार्य करना चाहिए, सहायता करनी चाहिए। लड़कों को घर के कार्यों में सहायता करनी चाहिए। ध्यान दीजिएगा, लड़कों को घर के बाहर, पहला तो ये, लड़कों को घर के अंदर के कार्यों को, सभी लड़कों को विज्ञान तथा लड़कियों को गृह विज्ञान पढ़ा, पढ़ाया जाना चाहिए, लड़कियों को घर के कार्यों में सहायता करनी चाहिए। अब ये चारों क्वेश्चन है दोस्तों, कैसे काम बनेगा। अब देखो, हमारे जो समाज में रूढ़िबद्धता है कि लड़कियां जो है घर का काम करेंगी, लड़के बाहर का काम करेंगे, आज भी चल रहा है। तो हमें इसको कैसे बैलेंस बनाना है, आप 20 नंबर को कैसे बैलेंस बनाओगे? 20 नंबर को बैलेंस दोस्तों ऐसे बनाओगे कि लड़कों को अगर घर के कार्यों में सहायता करनी चाहिए, नहीं है कि लड़कियां बाहर करेंगी, लड़के आ, आ, जो है अंदर का ही करने लगे, पोछन पोछा ही बर्तन कर, करने लगे। लड़कों को घर के कार्यों में सहायता करनी चाहिए, ये लिखा है कि अगर सहायता करोगे तो भैया बैलेंस बराबर हो जाएगा। समझ में आया? तो ये आपका एक रूढ़बद्धता से बचने का तरीका है, पूर्वाग्रह से बचने का तरीका है। कक्षा इतने इतने की एक पाठ्य पुस्तक में इस प्रकार चित्र है कि शिक्षिका एवं घरेलू काम, शिक्षिका एक क्या है, एक घरेलू काम करने वाली के रूप में महिला, जबकि डॉक्टर एवं पायलट के रूप में पुरुष है। इस प्रकार के चित्रण से क्या बढ़ सकती है, क्या बढ़ सकता है? मतलब क्या है कि एक जो लड़की है, एक जो लड़की है या महिला है, वो महिला जो है क्या कर रही है, घर का काम कर रही है, यानी फीमेल जो है घर का काम कर रही है और मेल जो है क्या दर्शाए गए हैं उस चित्र में, डॉक्टर और पायलट दर्शाए गए हैं। तो मतलब इसका यही है कि ये क्या है, ये दोस्तों बताइएगा। 21 नंबर का आंसर क्या होगा, लिंग रूढ़िबद्धता हो जाएगा, बताइए। हाँ, लिंग भूमिका निर्वाह नहीं हो सकता, निर्वाह नहीं हो सकता, पूर्वाग्रह एक बार होता तो चलो ठीक था। तो ये दोस्तों क्या हो जाएगा, लिंग अब पूर्वाग्रह तो है नहीं, तो यहाँ पर क्या है, एक अंधविश्वास जिसका कोई प्रमाण नहीं है, तो लिंग रूढ़िबद्धता हो जाएगा। लिंग gender पक्षपात डॉट डॉट की ओर संकेत करता है, बताइएगा, बहुत अच्छा प्रश्न है ये भी। 22 नंबर, बताओ बताओ बताओ। लिंग gender पक्षपात की ओर संकेत करता है कि अनुवांशिक विभिन्नताओं जो लड़कों और लड़कियों में मौजूद है। शायद अभी हमने इस क्वेश्चन को कराया है, इस क्वेश्चन को फिर से रिपीट हुआ है, कोई बात नहीं है। यहाँ बारह क्वेश्चन रिपीट हो गया है, कोई बात नहीं। उन्नीस नंबर तेईस पर आ जाइएगा। प्रायः लड़कियां गणित में कमजोर होती हैं, यह कथन कैसा है? अगर हम गणित में अगर लड़कियों को कमजोर मान लेंगे तो मैंने क्या कहा कि जिस लड़की का गणित कमजोर होगा वो मान लेगी कि हाँ ये सत्य धारणा है, लेकिन ऐसा नहीं है। गणित कमजोर होना क्या सत्य है लड़कियों की होती है? बिल्कुल नहीं है। ये एक क्या है, वायस्ड प्रक्रिया है, लैंगिक पूर्वाग्रह पर आधारित प्रक्रिया है। 24 नंबर देखिए, सामाजिक भूमिकाओं के कारण न कि जीव वैज्ञानिक संपत्ति के कारण सौंपी गई विशेषताएं क्या कहलाती हैं? तो सामाजिक भूमिकाओं के कारण दोस्तों अगर बात की जाए तो ये हो जाएगा gender रूढ़िवादिता। मैं आपको अभी लास्ट में ट्रिक भी बता देता हूं 25 में कि अगर कोई भी अंतर किया जाए तो उसमें लिंग पूर्वाग्रह आपको ठोक देना है, नहीं है तो लिंग रूढ़िवादिता ठोक देना है, बस बात खत्म। यही है पूरे चैप्टर का निचोड़। बालिका शिक्षा को महत्ता देना उचित है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? किसी सामाजिक परिवर्तन के लिए बालिकाएं जो है समर्थ होती हैं, इसलिए इस क्वेश्चन को एग्जाम में बहुत ज्यादा पूछा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। यही एक ऐसा क्वेश्चन है जिसको केवल में लिया जाता है, केवल वाले में लिया जाता है। यही एक ऐसा क्वेश्चन है दोस्तों जो एग्जाम में ट्रेंड होने वाला सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है। मुझे उम्मीद है कि आप इस वीडियो को बहुत एंजॉय किए होंगे। टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए GURUJI WORLD आपके लिए कुछ पीडीएफ बन रही है, GURUJI WORLD ज्वाइन कर ले, G U R U J I की space W O R L D, Guruji world join करें। आपको लोगो ग्रीन कलर का मिलेगा और उसमें टिक लगा होगा नीले कलर का। जय हिंद, वंदे मातरम।